Hello and welcome back again friends, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपसे स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज अपन डिस्कस करने वाले एक नई रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि निकाली गई है Mahanadi coalfield limited के द्वारा। फ्रेंड्स, आप सभी हमारे साथ लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम आपको दे देंगे। तो फ्रेंड्स, आज की जो वैकेंसी है वो काफ़ी स्पेशल है, क्योंकि पहली बात तो ये कि ओडिशा जो राज्य है उसके अंदर ये निकाली गई है। इसके अलावा अपन अब डिस्कस करेंगे कितनी पोस्ट निकाली गई है, क्या सैलरी मिलने वाली, क्या क्वालिफिकेशन रखा गया है और क्या ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है परमानेंट। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है, परमानेंट वैकेंसी नहीं है। जैसे कि हमने आपको पहले बता दिया है कि इस कोविड नाइन्टीन का जो पेंडेमिक चल रहा है, इसके अंदर कोई भी जो वैकेंसी है वो परमानेंट नहीं आ रही है। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ये तीन, छः या बारह महीनों के लिए यहाँ पर टाइम रखा जाता है। अब फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर जो नर्सेज हैं, स्टाफ नर्स जिसे अपन नर्सिंग ऑफिसर के नाम से जानते हैं आजकल, अड़तीस जो पोस्ट है वो निकाली गई हैं, पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। फार्मासिस्ट के चार पोस्ट हैं, पैंतीस हज़ार रुपये उनके बराबरी है। लैब टेक्नीशियन के लिए बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये हैं, चार पोस्ट यहाँ पर निकाली गई हैं। तो जो टोटल जो पोस्ट है फ्रेंड वो फोर्टी सिक्स हो गई हैं। अब अपन डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपने बारहवीं पास की है, उसके बाद आपने हो सकता है जीएनएम की भी हो, हो सकता है आपने बीएससी नर्सिंग की भी हो। हालांकि इन्होंने बता रखा है कि थ्री ईयर कोर्स मतलब जीएनएम यहाँ पर करे हुए हैं तो आप वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी नर्सिंग वाले भी कर सकते हैं, लेकिन कम से कम इन्होंने कहा कि जीएनएम तो आप पास आउट होने चाहिए। हाँ, यहाँ पर एक सबसे बड़ी बात मैं फ्रेंड्स आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर वो कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं जो इस बार फोर्थ ईयर में है, मतलब जो लास्ट ईयर का जो स्टूडेंट है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो फार्मासिस्ट है उसके लिए आप देख सकते हैं टेन प्लस टू आप पास आउट होने चाहिए। इसके अलावा फार्मेसी से आप रजिस्टर होना चाहिए, आप बी फार्मा या डी फार्मा आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। लैब टेक्नीशियन के लिए वही friends D M L T B M L T आपके पास होनी चाहिए। एज लिमिट रखी गई है पैंसठ साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अप्लाई कैसे करना है ये सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है फ्रेंड्स, अप्लाई कैसे करना है। जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, जो एप्लीकेशन फॉर्म है, एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसके बारे में अभी आपको बताएंगे। जो भी आपको एप्लीकेशन फॉर्म बताया जाएगा उसको फिलअप करना है, उसके साथ सारे जो डॉक्यूमेंट हैं उनको अटैच करना है। उसके बाद ये जो यहाँ पर ईमेल जो बताई गई है recruitment dot M C L at the rate coal India dot in के ऊपर आपको सेंड कर देना है। कब लास्ट जो डेट है फ्रेंड्स वो बीस तारीख रखी गई है। इसका नोटिफिकेशन अभी थोड़ी देर पहले ही साइट पर आया है, तो बीस तारीख यहाँ पर रखी गई है और आप पाँच बजे तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो सिलेक्शन होने वाला फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इंटरव्यू के आधार पर होने वाला है, जो कि चौबीस तारीख को इंटरव्यू है इसका। मतलब बीस तक आप अप्लाई कर सकते हैं। चार दिन बाद में वो कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट कर लेंगे कि ये ये जो कैंडिडेट है वो एलिजिबल है, इनका अपन इंटरव्यू लेने वाले हैं। वो आपको जो भी शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट होंगे उनके फ़ोन के ऊपर या फिर जो जीमेल है उसके ऊपर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा।
इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि जो फीस है तो फीस यहाँ पर कुछ नहीं होती, जो कॉन्टैक्ट बेस पर जो भी भर्ती निकलती है उसकी कोई फीस नहीं हुआ करती है। सिलेक्शन जो प्रोसेस है कई संस्थान ले लेते हैं, थोड़ी कमाई भी हो जाती है। अब सिलेक्शन प्रोसेस जैसे कि मैंने आपको बता दिया फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो सिलेक्शन आपका इंटरव्यू के बेस पर होने वाला है जो कि चौबीस तारीख को है, तो आप अधिक से अधिक पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अंदर मेडिकल फिटनेस, इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो एप्लीकेशन फॉर्म है आपको साइट से मिलेगा और जो साइट है उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं आपको। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे पूरा फॉर्मेट आपके सामने ओपन हो जाएगा। हम भी हालांकि आपको दिखा देते हैं कि आपको कैसे फिलअप करना है। आप देख सकते हैं स्टार्टिंग डेट कल से हो चुके हैं, आज आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट चौबीस बीस रखी गई है, चौबीस को यहाँ पर इंटरव्यू होने वाला है। ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म है। सबसे पहले आपको पासपोर्ट साइज़ जो फ़ोटो है वो यहाँ पर लगानी है और नीचे उसके सिग्नेचर भी करने हैं, मतलब आपको सेल्फ अटेस्टेड करनी है। पोस्ट, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, आपके नाम, फादर का नेम, अगर आपका हस्बैंड है तो हस्बैंड के नेम, जेंडर क्या है, नेशनलिटी इंडियन है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आप कौन सी कैटेगरी से आते हैं, आप रिलीजियस क्या है। इसके अलावा आपका date of retirement, date of retirement friends इसलिए पूछा कि कुछ जो पहले ही वहाँ पर जॉब कर रहे हैं, मतलब जो रिटायर हैं, जो पहले जॉब कर करते थे वहाँ पर और वो अब इस दोबारा इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, तो उन कैंडिडेट उन के लिए है ये। ये अपने काम का नहीं है जो अभी फ्रेशर हैं या फिर जिनको अभी एक दो साल हुआ है या फिर जो पहले कहीं जॉब नहीं करते उनके लिए नहीं है ये कॉलम। एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन के लिए आप हाउस नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फ्रेंड्स आप जो एक्टिव हैं वो ही दें, क्योंकि फिर कई बार प्रॉब्लम हो जाती है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में फ्रेंड्स आपको लिखना है कि आपने बीएससी नर्सिंग किया या जीएनएम किया है। अगर आपके पास कोई और आगे एमएससी नर्सिंग है तो यहाँ पर आप वो भी लिख सकते हैं। ये एक्सपीरियंस डिटेल है अगर आपके पास कोई हो तो। ये लास्ट थ्री ईयर आपके पास जो भी एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि नहीं है तो आप नो कर सकते हैं या फिर एक तिरछी लाइन खींच के भी इसको खाली छोड़ सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ इसको डिक्लेरेशन आ गया, बस इसको आपको सबमिट कर देना है। और क्या क्या इसके साथ लगाना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं सभी जो भी आपको साथ लगाने को फ्रेंड्स मैं बता दूँ, जो भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं सबसे पहले आप उनकी फ़ोटोकॉपी करवाइए। फ़ोटोकॉपी करवाने के बाद उनको आप सेल्फ अटेस्टेड कीजिए, मतलब उनके ऊपर आप अपने सिग्नेचर कीजिए। सिग्नेचर करने के बाद किन किन के ऊपर आपको सिग्नेचर करनी है और किन किन की फ़ोटोकॉपी करवानी है आप देख सकते हैं। टेंथ की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है, जीएनएम है या बीएससी नर्सिंग है, एमएससी नर्सिंग वगैरह जो भी है, उसके सारी जो मार्कशीट्स हैं उनकी आपको करवानी है। इसके अलावा जो भी आप अगर एक्स एम्प्लॉयमेंट तो वहाँ से एनओसी वगैरह है। Self attested copy experience certificate अगर आपके पास कोई है तो कोई आपके पास परफॉर्मेंस रेटिंग है, ये वगैरह ये उनके लिए है जो पहले से कहीं जॉब कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर आप इस प्रकार यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये नीचे कोई काम का नहीं है अपने, ये तो इन्होंने दे रखा है, शुद्धि पत्र है कि भाई पहले हम इतने रुपये दे रहे थे, अभी इतने कर दिए हैं। तो डिस्क्रिप्शन लिंक में आप जा सकते हैं, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।